Hello Welcome to Irving Singh Academy We are discussing projectile motion And this is video lecture no.6 I hope you have already watched one of five before watching this part of six आज हम बात करते हैं horizontal projectile के बारे में क्छली क्लास में हमने object projectile के बारे बात किया था और आज हम बात करेंगी horizontal projectile के बारे में To horizontal projectile क्या है यह समझते हैं सबसे पहले उसके बाद हम आगे इसके कुछ डेरिवेसिंस करेंगे देर राफ्टर को डिसकेस्न नोमेरिकल सेट वह जैसे कि हमने बताया था कि अबलिक प्रोजेक्टाइल में कुछ इंगल से इंगल अफ प्रोजेक्शन होती है थीटा और कुछ थीटा इंग तो इसमें क्या होता है कि किसी सर्टेन हाइट से बॉड़ी को थो किया जाता है और उसके बाद उसकी मोशन और कितनी टाइम बाद गिरेगा यह हमें कल्कुलेट करना होता है तो इसमें क्या है कि एक सर्टेन हाइट से बॉड़ी को थो किया जाता है बॉड़ी इस थोन प्रॉड़ी को थो किया जाता है तो उसकी पाद को हम कहेंगे और यह मान लेते हैं कि यह हाइट है यहां से बॉड़ी को थो किया जा रहा है और यह है ग्राउंड हमरा जो ग्राउंड है कुछ इस तरह का यह है ग्राउंड और बॉड़ी को इस हाइट से थो किया जाता है इस हाइट से जब बॉड़ी को थो किया जाता है तो उसकी कुछ initial speed होती है यहां पे जैसे मैं लिजएगी बोडी को एसे पका तो यह ground को बिल्कुल क्या हो गया पैरलल हो गया और बोडी को यहां पे यह जिसको ओ मालनेते है point को क्योंकि यहां से इसके respect में distance क्या है जी रहा है अब यहां से जब बोडी को थोकिया जाता है, तो बोडी का कुछ मुसन ऐसा होगा, तो इस तरह का मुसन होगा बोडी का, जो पाथ होगा वह इस तरह का होगा कुछ, ठीक है? so what we will discuss is कि पाथ जो है ओ कैसा है यहाँ पे थोड़ा सा टेड़ा हो जया है इसको सीधा कर दो यह पाथ जो होगा ओ लगभग ऐसा होगा और यह ऐसा इधर आएगा निचे की और हम यह माल लेते हैं डारेक्शन के लिए यह ऐसा होगा अभी दिखाएंगी क्या हो रहा है बोड़ी तो आके यहाँ रुख जाएगी लेकिन फाइनल वेलोसिटी किस पॉइंट पे होगा यहाँ पे ए से बोड़ी को थोग किया गया और बी तक पहुचा तो बी पे वेलोसिटी कंसीडर करने के लिए हमने यह आगे भी ड्रॉख कर दिया है यह जो होगा यहाँ पे एक वर्टिकल वेलोसिटी होगा जब वेलोसिटी होगी तो और एक होरिजून्टल कंपोनेंट भी होगा तो इन दोनों को हम देखेंगे कि क्या वर्टिकल कंपोनेंट होगा वेन इस ट्राइक अगेन दो ग्राउंट तो दो कंपोनेंट यहाँ पे भी होगे एक कंपोनेंट होगा होरिजून्टल कंपोनेंट और एक होगा वर्टिकल कंपोनेंट तो होरिजून्टल कंपोनेंट जो होगा ओ पैरलल तो एक सेक्सिस होगा vertical component होगा और parallel to y axis होगा इसको vector के form में भी लिख सकते हैं चाहें तो original और vertical component vector के form में क्या लिखेंगे यह भी हम बताएंगे आपको और यह जो यहाँ से यह body के गिरने की जो हमने बात कही है वो लगभग मान लेते हैं इस तरह का strike करेगा जो इस तरह का correct ठीक है so finally ये direction होगी इसकी और हमें इसमें मालने तब हम इसमें लेख ये जो है ठीक है ये व्रेटिकल वेलोसिटी होगी ये इसको final वेलोसिटी मालने ते हैं ये vx होगया और ये होगया vy यहाँ पे अगर इंगल अफ प्रोजेक्शन जो है वो कितना होगा यह हमें यह देखा है रहा है कि यह इंगल अफ प्रोजेक्शन है तो इंगल अफ प्रोजेक्शन यहां क्या है थीटा थीटा क्या है जीडो सो यहां पे थीटा है जीडो थीटा है इंगल अफ प्रोजेक्शन जीडो क्योंक तो यहां पे body का motion क्या है देखिए यहां पे vertical component of velocity जो है वो 0 है यहां पे vertical component of velocity है 0 यानि ui है 0 यहां पे ui है 0 ui 0 यहां पे vertical component of velocity 0 है और horizontal component of velocity क्या है u that is called ux यह हो सकता है u is equal to ux यानि velocity का सिर्फ x component है y component है वो 0 control info t time लगेगा तो g कहा लगता है जी हमेंसा नीचे जिलगता है तो यह अगर height h है यहां से यहां तक यह मालनूँ की उपर यह h height है, फुरा, राइट, यह मालने कि यह height कितनी है, h है, h height से यह body गिरी है, और यहाँ पर throw की जा रही है, तो कितना time लएगा, तो अब यह h जो है, इसको हम क्या मालनेंगे, distance, h को मालनेंगे, distance, और इस distance में, यहाँ पर जो distance है, यह जो distance है, इसको हम, क्या कहेंगे, यह जो distance है, यह ground के respect में है, और, खोड़ा diagram, yes, that's, h is equal to, हम, h, चुकि motion उपर की ओर है, और distance नीचे की ओर travel करना है, इसलिए हम क्या कह सकते हैं, कि यह जो distance है, उसको हम मालनेंगे, क्या, negative, इस distance को हम मालनेंगे, negative, negative h, so, distance traveled is equal to, what, that is, negative of h, distance is, distance here, distance is, motion के opposite distance travel करना है, इसलिए हम कहेंगे, इसलिए, vertical distance, चुकि, vertical motion उपर की ओर है, और यह distance नीचे की ओर travel करना है, तो यह minus h हो गया, और यहाँ पर initial velocity, जो ux component है, वो u के बराबर है, और ui component है, वो 0 के बराबर है, तो हम लिखेंगे, h is equal to, distance is equal to क्या होता है, formula, h is equal to ui, ui t minus half gt square, यही फामुला हमने लिखा है, है, so that will be minus h is equal to ui क्या है, 0, 0 in minus half gt square, so what will happen, अब इस अधार पर यह होगा, minus h is equal to minus half gt square, यह तो 0 हो गया, minus से minus cancel हो गया, तो यह हो गया, 2h upon g is equal to t square, and therefore t is equal to under root 2h by g, यह time taken to reach the ground, यह जो formula हुआ, वो हुआ time taken to reach ground, ठीक है, इसको आपको याद रखने चाहिए, time taken to reach ground, यह formula हो, और इसको आप चाहना तो लिख भी सकते हैं, कि यह है time taken to reach the ground, this is called time of flight, time of flight, क्योंकि इतना ही देर यह आवा में रहेगा, और it can be also said that time to reach the ground, दोनों सेल है यहाँ पर, reach the ground, इतनी देर बाद यह ground पर मिलेगा, तो ground यह होगा, इस तरीके से यहाँ पर जो velocity होगी, इसके दो component होंगे, एक along x axis है, और along y axis है, तो उपर में vector के j direction होती, unit vector नीचे, minus j होगा, और यह x axis के along है, तो इसका unit vector आई है, तो यहाँ पर जो velocity होगा, x component वो vxi और vy j minus के साथ, अब vector यह resultant अगर v इसका resultant है, तो parallelogram law से हमने सिखा है, v is equal to final velocity, v is equal to क्या होगा, vx square plus vy square, magnitude गहीं साथ से, velocity vector यह निकलेगा, क्योंकि v क्या होगा, यहाँ पर final velocity होगा, vxi minus vy j, यह होगा velocity, और इसका magnitude निकालेंगे, तो यह होगा modulus of v is equal to, this होगा, x i के component, तो यह final velocity जो होगा, वो इस तरह का होगा, final velocity जो होगा, वो इस तरह का होगा, और velocity का component निकालने के लिए, आप यह तरीका अपना सकते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर, यह जो vx और vy y के magnitude है, वो कितना होगा, यह हम अगर calculate करना चाहें, कि इसका magnitude कितना होगा, तो क्या होगा, बताएं, तो इसका magnitude निकालने के लिए, vx जो होगा, वो कितना होगा, तो यह ux के बराबर ही होगा, क्योंकि horizontal component of velocity change नहीं होती, और ux के बराबर ही होगा, तो यह ux ही कह सकते हैं, इसको, vy y जो होगा, वो कितना होगा, तो यह होता है, v is equal to, v is equal to क्या होता है, u plus 80, तो u y plus gt, यह होगा, यहाँ पर, तो u y plus gt का मतलब यह component हो गए दो, v y is equal to u y plus gt और v x is equal to u x, इसलिए v की value क्या होगी, therefore v is equal to, under root आप चाहें तो लिख सकते हैं, यह सारा, u x का square, u x का square, plus v y plus gt का whole square, यह दोनों के लिए ही लागू होगा, चाहे यह oblique projectile हो, चाहे यह horizontal projectile हो, दोनों के लिए ही यह formula लागू होगा, बस फरक यह होगा, कि जब हम horizontal projectile की बात करेंगे, जैसे यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो v y क्या हो जाएगा, एंगल से strike करेगा, अगर यह theta माल लेते हैं कि एंगल है, तो tan theta is equal to हो जाएगा, tan theta is equal to कितना, तो v y upon v x यह होगा, यह एंगल गया, यानि theta is equal to tan inverse v y upon v x, तो यह भी एक formula हो गया, जिससे आपको याद रखना चाहिए, ठीक है न, तो यह किस एंगल से strike करेगा आपको, यह पता चल गया, और दूसरा कि किस velocity से strike करेगा, वह भी पता चल गया, अब आई एक numerical करते हैं, जिसके जरी हम समझने कोसिस करते हैं, किस सवाल का क्या मतलब हो, numerical यह है, कि हाइकर stands on the cliff of 490 meter above, यानि एच दिया है, 490 meter above the ground, throw a stone horizontally with a speed of 15 meter per second, यानि u x जो दिया हुआ है, वो 15 meter per second दिया है, neglecting air resistance, find the time taken by stone to reach the ground, अगर हम shortcut से इसे निकालें, तो क्या लिखेंगे, time taken to reach the ground is equal to under root 2hyg, यहीं formula सिखाया आपने, तो इसलिए आप लिख देंगे कितना, 2 into 490, height, और g है 9.8 लेना था, यह point दाएंगे तो उपर 0 हो जाएगा, और 98 से 98 कट जाएगा, तो हो जाएगा 100, 100 का मतलब हो गया 10 seconds, तो यह हुआ कि time 10 seconds बाद, now question में, जब speed भी निकाले, speed wise, which is strike the ground, so we can calculate it, यहाँ पर vx जो होगा, वो क्या होगा, ux के बराबर होगा, जो 15 meter per second दिया हुआ है, और vy जो होगा, वो होगा, uy plus gt, that is, ui तो 0 है, तो यहाँ पर initial vertical component 0 है, तो यहाँ पर gt होगा, g का मतलब 9.8 into 10, that is 98 meter per second, so v क्या होगा formula के हिसाब से, आप v is equal to लिख सकते हैं, under root 98 का square, vx का square, plus vy का square, यह हो गया, प्रॉक्स 99 meter per second, यह answer आ गया, इस तरीके से कर सकते हैं, लेकिन स्कूल में अगर करना होगा, तो आपको जैसे हमने derivation किया है, वैसे solution भी करना पड़ेगा, यह दिखें, कैसे करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, h is equal to minus 490 meter, और vy क्या है, ui क्या है, ui है, 0, और ux क्या है, 15 meter per second, so using the formula, h is equal to minus h is equal to, क्या लिखेंगे, वैसे ही, बताइए, ui t minus half g t square, अब यह हो गया, 490 is equal to, यह तो 0 है, t minus half, और यह 9.8 into t square, यह कट गया 4.9 से, और यह 4.9, यह दोनों minus cancel हो गया, तो 490 is equal to 4.94, t square is equal to 100, यह direct divide हो गया, and therefore t is equal to 10 seconds, 10 seconds, यह आ गया, उसके बाद velocity को फिर वसी तरह से निकाल देंगे, और जैसे यहाँ निकाला है, बिलकुल से मुसी तरह से, तो यह भी answer हो जाएगा, जैसे हमने वहाँ निकाला, वैसे यहाँ भी निकाल सकते हैं, तो यह question आप अगर formula से करना चाहें, तो फटाफट हो जाएगा, आप अराम से कर सकते हैं, अगर आप completion में करते हैं, तो यह सारी आपको इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, आप orally भी calculate कर सकते हैं, कि यह को 3 है, और यह u plus gt है, यू आई जो है, 0 है, तो g into t मतलब 9.8 into 10, 98 होगा है, 98 का स्काइर, plus 10 का स्काइर, it is approximately 99 स्काइर, so that will be answer, I hope you got it, है न, तो इस तरीके से हम कुछ numerical कर सकते हैं, आईए कुछ और देखते हैं, कुछ और numerical और कुछ और इक जामपस देखते हैं, अब numerical की बात आई है, तो यहाँ पर लिखा है, question है, कि Galileo ने कहा था, Galileo in his books, two new sciences, stated that elevation which exceeds or falls out by 45 degree, is equal amounts, the ranges are equal, यानि horizontal range की बात कह रहे हैं, तो अब इसका solution कैसे होगा, तो solution के लिए हम मान लेते हैं, let theta be an angle by which it exceeds or fall short by 45 degree, by 45 degree, then angle of projections are, angle of projections are, projections are, क्या क्या होगे, एक 45 degree से, theta exceed कर रहा है, तो 45 plus theta, and 45 degree से theta short कर रहा है, तो 45 minus theta, यह होगा, तो इन दोनों के horizontal range जो है, वो equal है, यह बात प्रूफ करनी है, तो let r1 and r2 be the horizontal range, let r1 and r2 be the corresponding, be the corresponding horizontal range, horizontal range, horizontal range, horizontal range, for two angle of projection, two different angle of projection, different angle of projections, तो यह होगा, कि 2 r0, r1 is equal to क्या होगा, formula होता है, angle of projection का, r is equal to u square sin theta by g, यह होता है, तो u square sin 2 theta by g, यह होता है, angle of projection का, horizontal range का formula, तो here r1 is equal to क्या होगा, तो यह होगा, u square sin 2 45 plus theta upon g, और यह होगा, u square sin 90 plus 2 theta by g, sin 90 plus 2 theta, plus theta होता है, cos theta, सो यह हो जाएगा कितना, cos 2 theta, cos 2 theta by g, और r2 क्या होगा, r2 होगा, u square, यह है, sin 2 45 minus 2 theta, 45 minus theta, यह दूसरा angle of projection है, upon g, तो यह भी होगा कितना, u square sin 2 से multiply करेंगे, तो 90 minus 2 theta by g is equal to क्या होगा, sin 90 minus theta is also cos theta, तो cos 2 theta by g, so clearly r1 is equal to r2, clearly r1 is equal to r2, that is, two ranges are equal, ranges are equal, ठीक है, यह ही proof करना था, उमीद है कि आप यह समझ गया होंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, ओके, आईए, अब जितना हमने सिखा है, उसका एक application सिखते है, a cricket ball is thrown with a speed of 28 meter per second in direction of 30 degree above the horizontal, calculate the maximum height time taken by ball to return the same level, that is time of light and distance from thrower, the point where the ball returns, that is horizontal range, तो तीन चीजहें इसमें निकालनी है, हम इसको कैसे करेंगे, वो देखते हैं, ठीक है, तो इस question को करने के लिए, आपको फ्रमूले इस्तमाल करना होगा, answer, देखो, यहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है, initial speed दिया हुआ है, u is equal to 28 meter per second, और theta कितना दिया हुआ है, angle of projection 30 degree, ठीक है, निकालना क्या है, हमें निकालना है, time of flight, horizontal range, और क्या निकालना है, maximum height, यह तीन चीजहें निकालनी है, तो, we know, formula time of flight का क्या होता है, time of flight का होता है, 2u sin theta upon g, तो यहाँ हो गया, 2u का मतलब, 28 sin 30 degree का मतलब, half upon g का मतलब, 9.8, यह भी calculate कर सकते हैं, 9.8, सुगिधा के लिए, यहाँ पे नहीं लिखा है, तो हम 10 ले लेते हैं, g को कितना ले लेते हैं, 10, 10 ले लेने में कोई बुराई नहीं है, तो अभी हम 10 ले लेते हैं, नहीं दिया हुआ है, सुगिधा के लिए, तो यह कट जाएगा 2 से, 2, 2.28 by 10, यह 2.8 सेकेंड के बाद, वो जो में पे स्ट्राइक कर लेगा, दूसरा जो है, horizontal range के लिए, तो horizontal range क्या होता है, तो यह होता है, u square sin 2, यानि यह हो गया 28, क्या स्क्वाइर, 28 square, into sin 2 theta, sin 60 degree हो गया, that is root 3 by 2, upon g क्या हो गया 10, यह हो गया 28 into 28, into root 3, divided by 2 into 10, अब यह 2 से यह 14 times कट गया, और यह आप लिख सकते हैं, 14 8 से कितना होगा, यह calculate करेंगे तो, यह calculate करेंगे आप, तो यह आजाएगा approximately, root 3 का value 1.732 लिखतेंगे, और यह multiply कर देंगे, 10 से डिवाइड करेंगे, तो यह आजाएगा, 67.88 मीटर, अप्रोक्स, तो यह हो गया, horizontal range, यह horizontal range होगा, अब हमें निकालना है, maximum height, तो maximum height का formula क्या होता है जी, maximum height, height, h is equal to, u square sin square theta upon g होता है, तो यह हो जाएगा, u sin theta का whole square भी लिख सकते है, upon g, u sin theta क्या होगा, 28u है, और sin 30 degree है, sin 30 degree, divided by g, और यह square है, तो आप इसको लिख सकते हैं, कितना, 281 by 2 upon 10, यह भी हम ले रहे हैं, तो यह हो गया 14, cancel होके square है, 14 का square कितना होता है, 196, 14 का square 196 हो गया, divided by 10, 196 divided by 10, यानि 19.6 मीटर की हाइट तक यह जाएगा, तो यह असानी से आप formula लगा करके, और numerical को कर सकते हैं, और मुझे उमीद है, कि इसमें आपको कोई दिकत नहीं होगी, और आप formula एक बर रियार कर लेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, कि क्या क्या निकलना है, और उस तरह से आप असानी से निकल सकते हैं, यहाँ दिखे लिखाई हुआ है, maximum height निकलना है, that is A, हमने A बाद में निकल दिया, A section यहाँ पर निकलना है, maximum height, उसके बाद यहाँ पर कह रहा है, कि निकलना है क्या, the time taken to return the same level, that is time of flight, तो यह था part B, और उसके बाद निकलना है, the distance through or point, where ball is returned at the same level, यहाँ फेका गया, तो वापस कहाँ पर strike करता है, that is part C, तो यह कोई भी पहले, कोई भी बाद निकल सकते हैं, सब independent formula है, और एक दूसरे से अलग है, कोई भी पहले, कोई भी बाद में निकाल सकते हैं, हमने पहले B निकाल दिया, C निकाल दिया, उसके बाद यह निकाल दिया, कोई भी पहले, कोई भी बाद में किया जा सकता है, तो यह formula याद रखने पर, बड़ा ही असान सा सवाल है, है ना, उमीद है कि आपको मज़ा आया होगा, ठीक है, आइए कुछ और एक दो नो मेरिकल कर लेते हूं, तो यह देखते हैं कि क्रिकेटर can throw a ball to maximum horizontal distance of 100 meter, maximum horizontal distance कब होता है, जब theta कितना होता है, 45 degree होता है, how much high the ball can be, can the cricator throw the same ball, तो maximum horizontal distance, जो है, वो formula होता है, कितना maximum horizontal distance के लिए, u square upon g, क्योंकि theta अगर हम 45 degree लेते हैं, तो यह 2 into 45 क्या हो जाता है, 90 degree, और 90 degree होने से ही क्या हो जाता है, 1 sin 91 होता है, तो r max होता है, u square upon g, यहाँ पे हम formula इस्तिमाल कर लेंगे, यहाँ solution लिखते हैं, ठीक है, r max is equal to, यानि horizontal maximum, u square upon g होता है, यहाँ पे दिया हुआ है, 100 meter, और u square upon g की value हम ले लेते हैं, कितना, 9.80 ही ले लेते हैं, कोई बात ही नहीं लिखा है, इसे 10 भी ले सकते हैं, लेकिन हम ले लेते हैं, 9.8, तो u square क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, 9.8, यानि 98 into 10, 980 meter per second, तो u हो जाएगा, under root 980 meter per second, ठीक है न, under root 980 meter per second, यह u हो गया, अब बताना है, how much high the ground can the crickator throw the ball, तो हमें निकालना है maximum height, so maximum height is equal to, maximum height h is equal to, h निकालना है, यहाँ पर understood है कि theta कितना है, 45 degree है, ठीक है न, r max के लिए theta कितना होता है, 45 degree, ठीक है, यह पता है, तो maximum height का formula क्या होता है, maximum height का formula होता है, u square sine square theta upon g, तो u square sin square theta upon g, sin square theta upon g, अब देखिए, u square कितना है, 980, यहां से 980 ही दे लिके देता हूँ, और sin square theta क्या हो जाएगा, sin square 45 degree, और g कितना है, 9.8, अब 9.8 लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यह 9.8 से कड़ेगा, तो यह कितने बार में कड़ेगा, यह 100 बार में कड़ेगा, 100, और यह पूरा कटके 100 हो गया, sin 45 की value, 1 by root 2 होता है, उसका square, यानि 1 by 2, that is 50 meter की height, और attend करेगा, तो maximum height जो attend करेगा, और 50 meter करेगा, तो यह answer हो गया, मुझे नहीं लेक्ता है, इसमें आपको कोई दिक्कत है, ठीक है न, अगला question दिखते हैं, a bullet fired at an angle of 30 degree, with the horizontal hits the ground 3 km away, by adjusting its angle of projection, can we hope that hit the target 5 km away, or assume that muzzle speed to be fixed and neglect air resistance, ठीक है, यह दिया है, इस question को solve करने का हम देते हैं, देखिये, तरीका, 2 है, वो हमें पता नहीं है, लेकिन थीटा जो है, angle of projection, वो है 30 degree, और horizontal range दिया हुआ है, वो है 3 km, 3.0 km, यानि 3 km, अब r का formula विनो, कि r का formula क्या होता है, r is equal to u square sin 2 theta upon g, यह होता है, r u square sin 2 theta upon g, यह आपको पता है, तो यहाँ पे r का मतलब, u square sin 2 theta upon g, अब यहाँ पे आप r की value रख सकते हैं, दिखिये दियान से, तो यहाँ पे क्या होगा, r जो है, वो 3 km है, और यह u square, जो है, वो कितना हो गया, वो मालूम नहीं, sin 60 degree, यानि root 3 by 2, 30 degree head theta, 2 theta 60 degree, sin 60 value root 3 by 2, into g, g इधर आके multiply होगा, तो u square is equal to, यह root 3 से, यह 3 root 3 times कट जाएगा, है न, तो यह हो जाएगा, u square is equal to, 2 root 3 g, यह 2 इधर आके multiply होजाएगा, 2 root 3 g, यह होगा, u square, g की value आप 9.8 ट्रेक सकते हैं, आगे जरूरत फड़ेगी तो रखेंगे, नहीं, तो ऐसे ही cancel हो जाएगा, तो देख लेंगे, अब क्या है, हमें निकालना है, कि क्या हम theta को adjust करके, 5 km की range तक पहुँच सकते हैं, तो theta जो है, वो हम 45 degree maximum horizontal के लिए, r max is equal to, क्या हो सकता है, r max is u square upon g होता है, तो u square कितना हो गया, 2 root 3 g upon g, हो लिए, u square की value रख दिया, g से g कट गया, 2 root 3 km तक जा सकता है, 2 root 3 का मतलब हुआ, 2 into 1.732, that is, यह हो गया, 64 and 34, तो 34, यानि 3.464 km less than 5 km जा सकता है, यानि even theta को हम adjust भी कर लेंगे, maximum horizontal range भी ले लेंगे, तब भी वो 5 km के target को hit नहीं कर सकता, तो answer हो गया, no, it cannot hit, can't be hit, target of distance, target at distance 5 km, 5 km, कोई दिकत नहीं है, मुझे उमीद है, आपको बहुत अच्छी तरह से यह बात समयज में आ गई होगी, और इसमें कहीं कोई आपको परिशानी नहीं हो रही होगी, है न, हो रही है क्या परिशान, बहुत असा formula है, और formula को सिर्फ apply करना है, और जैसे ही आप formula apply करेंगे, आप खांसर आ जाता है, तो बस तीन formula यहाद रखने है, equation of trajectory वगरा पे भी question होती है, लेकिन अभी पहले इस formula के अधार पे जो कुश्क numerical था, वह हमने किया, अगली class में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्का, अस वीडियो को आपको अगर आपने देखा है, अच्छा लगा है, तो comment में जरूर comment दे, और जो भी अगर खराब भी लगा है, तब भी आप लिख सकते हैं, यह आपको क्या खराब लगा, उसको हम निश्ची द्रोप से अगे सुधारेंगे, और अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब और प्रेस बेल आइकन अस वेल, वेल, और ये करो लेकत लोगा हैं, आपको कि अभी हैं, तो सब्सक्राइब गलेश खराब से रूची आप लेगा, विश्ची देए ये चाराब से अटी सब्सक्राइब लगा, प्रेकर नहीं किया है जावे लिख तक लोग्शाशनिया हैं और लेकर प्लोग से अवे सब्स